हेलो फ्रेंद्स आज मैं आपके से शेयर करूंगी थ्री लेयर का यह प्यूटिफुल सा फ्रॉक जो चार से छे साल की बच्ची की नापका है और आपको जितना बड़ा बनाना है आप इस मेथर्ड से उस साइस का बना सेकते हैं सबसे पहले फ्रंट की बोडी हम कट करेंगे जिसके लिए सिंगल कप्रा देंगे कि यह ओवरलाप बोडी है तो इस तरीके से टीशिट प्लेस कर लिए जिए शूल्डर का आर्मोल्स का वन साइड का आप इस तरीके से मेजरमेंट लिए जैसे कि मैं यहां पर ले रहे हूँ एक साइड का ही आर्मोल्स का मेजरमेंट लेना होगा उसके बाद जितने आपको लंबा जो बॉडी होती है वो प्रिपैर करना उसे प्लस वान इंच लूजिंग रखते हुए वो आप ले लीजे मैंने नौ लिया है आप अपने हिसाब से ले सकते हैं और दोनों साइड पर स्लांट लाइन दे देना होगा इस तरीके से अब यह जो मार्किंग एरियाज है यह कप्रे की आपको विजिबल नहीं है बैट पैक कट कर लूगी तो आपको समझ माहेंगा इस तरीके से आपको फ्रेंट की यह हाफ पॉरी है इसे इस तरीके से कट करना है इसके उपर जो ह पड़ा रखेंगे और दूसरा पार्ट भी कट कर लेंगे सेम इसी तरीके से सोएन यहां पर दूसरा पार्ट भी आप तीकरें कट कर रहे हूं सेम उसे रख लिया है, ट्रीज नहीं क्या, डारीकली मैंने कट कर लिया है और हमें front के जो है वो दो हिस्से मिल गए है कुछ इस तरीके से अब हम इसे open करेंगे एक दूसरे के उपर ऐसे रखेंगे नीचे की तरफ सिलाई दे देंगे ताकि ये lock हो सकी और गले की area को help कर देंगे ये कर लिया है, back के fabric के लिए हमें कपड़े को fold करना होगा और front के fabric को रख कर exactly वैसा ही strays कर लीजे और उसके बाद इसे cut कर लीजे बहुत ही असान था अगर कोई भी difficulty होगी front के लिए तो आप मुझे comment आउं करके ज़रूर पुछे का और मैं आपका अंसर देने की पूरी कोशिश करूँगे तो back के भी कपड़े को हम कट कर लेंगे अब front and back के कपड़े का कट हो चुका है तो हमें आगे की भी bodies तो पहले ही मिल गई थीव पिछे की भी मिल गई है और अब हम घहरा प्रिपैर करेंगे तो घहरा प्रिपैर करने जितनी बच्चे की कमर है आगे के उसके आधा ले लीजे लेंथ जो है मैं फिलहाल आठ ले रहीं तो कि नीचे एक लियर आएगा पाच इंच का जो लेंथ बढ़कर हो जाएगी 14-15 तो इससे लिए मैंने आप आठ लिया है उसके बाद मैं जिटिब गुमाते हुए आप सर्किल ले लीजे सेमी सर्किल और इस पार्ट को भी कट कर दीजे सेम ऐसे ही आपको दूसरा हिस्सा भी कट करना होगा तो अब इसी कट करने के बाद हमें जो है वो फ्रंट का और बैक का दोनों हिस्सा कुछ इस तरीके से रिसीफ हो जाएगा यह सिर्फ आगे का हिस्सा है पीछे का भी हिस्सा आपको सिर्म ऐसी कट करना है जो लेंद मैंने आट लिया है तो हर 4-4 इंच पर इस तरीके से मार्किंग लगानी होगी यह बहुत इंपोर्टन स्टेप होता है क्योंकि हम फ्रिल लगाएंगे तो फ्रिल जब एक जैसी आती है तो वह जादा सुन्दर लगता है तो उसके लिए मार्किंग करना बहुत जदे इंपोर्टन हो जाता है तो हर जगा मैं जड़िप रखते हुए जहां जहां चाचा रिन चारा है आप उसे मार्क कर लीजएगा ताकि वहीं से ही आप फ्रिल अरच का घुमाते चले जाएगे जो कि असान भी होगा और नीट भी काफी साथा आपका जो ड्रेस है वो बनके रेडी हो जाएगा तो आप देखरें मैंने डॉट लगा दिया है अब स्ट्रॉट के साथ हम इस तरीके से ट्रेस भी कर लेंगे अब जो है वो मैं यहाँ पर दूसरा लाइन भी आप देखरें मैं ट्रेस कर रही है तो मैंने दोनों कपड़ा कट कर लिया है फ्रंट एंड बाक का सीम वही अम्रिला मेथट से ही कट किया है अब इस तरीके से 5-5 इंच की पट्टिया ले लिए है क्योंकि आदा इंच में अंदर फोल करते वे जाएगा आदा इंच उपर सिलाई में जाएगा इसलिए चार इंच के जगे पे 5-5 इंच की पट्टिया कट कर लीजे ताकि छोटा ना हो छे पट्टियों की जरूरत होगी तीन आगे के लिए तीन पीछे के लिए तो सबसे पहले उपर की तरफ आपको वेस्ट लाइन का आधा हिंच छोड़ते थे इस तरीके से चुननत देते थे आप लगा लेंगे तो नीचे वो इस तरीके से राइट साइड को टर्न होगा तो जो घेरा रहेगा वो सीधा और पट्टी को जो उल्टा लगते वे जब आप चुन दे देंगे तो वो नीचे जो सीधे की तरफ आएगा तो आप देखरे पहली पट्टी लगा ली हूँ दूसरी पट्टी अंदर जो अपने मार्किंग के आथा वहाँ से शुरू करना है ताकि दूसरी पट्टी की जो चुन्नटे की सिलाई हो वो विजिबल ना हो तो उसी मेथर्ट से दूसरी पट्टी को भी हम जो है वो सिलाई दे देंगे तो तीनों पत्टी मैंने लास्ट लाइन पे भी लगा लिया है और इसी साथ फ्रेंट एंड बैक दोनों पे मैंने ये रफल लगा लिए जो कि बहुत सुद्ण लग रहा है अब इसमें जो है वो बॉडी इस अटाच कर लेंगे सो फ्रेंट एंड बैक दोनों की ही जो बॉडी है वो मैंने जॉइन कर ली है इस तरीके से स्ट्राप अंदर हम रख रही है दोनों साइट से अंदर की तरफ पुष करेंगे बैक साथ की कपड़े को उल्टा रखेंगे और सिलाई दे देंगे यह स्ट्राप आगे भी आप टाई कर सकते है पीछे भी टाई कर सकते है वह अपनी मरसी के हिसाप से है तो मैंने यहां पे जो है वह सूल्डर भी हमें स्टिच कर लेना होगा इसे पकड़ते हैं और आर्मोल्स के नीचे से लेकर घेरे के फिटिंग पीनियों के रफिल को छोड़ते हैं रफिल सारा अंदर के तरफ पुष कर दीजेगा सो यहां पर मैंने स्लाई दी दिया है आप देख सकते हैं और इस ट्रैप को इस तरीके से आगे की तरफ करते हुए नोट लगा दीजेगा को इससे आप बैक पे भी बांन सकते हो फ्रंट पर में बांन सकते हो आप अपनी मरसी के हिसाप से Pap music से बांन सकते हो रफलो भी बहुत अच्छा आता है लुक भी ड्रेस बहुत अच्छा आता है सारे रॉफ़ल्स को पकड़ते हुए आप सलाई दे दीजेगा आन यूसके बाद या रट्रेस रहे पुरी तरीके से रेडी हो जाएगा आप इस ड्रेस को अपनी लिये भी बना सकते हैं skirt भी इस तरीके से 3-0-0 का बना सकते हैं आपको जो भी पसंद है अगर यह वीडियो पसंद आएगा तो चानल को लाइक और शेर जरूर कीजएगा और कोई भी questions हो तो comment आँकर के जरूर पूछेगा तिल दिन गाइस thank you for watching my channel बाइबाई टेक केर